हेलो स्टुडेंट आपको यह बुक पढ़नी है इसके राइटर है और इस बुक का जो पहला चेप्टर है आपका वो है नंबर सिस्टम जिसके बारे में हम आपको अभी बताएंगे नंबर सिस्टम जब हम नंबर काउंटिंग नंबर पढ़ते हैं तो वह पढ़ना होता है तो उसमें चशचे सब्सक्राइब या इस तरह से नंबर आपको लिखने भी आता होगा आपको अगला काम इसमें बताया जाता है कि नंबर दिया गया है नंबर का नेम लिखा हुआ है और उसको आपको figure के रूप में लिखना है जिसको आप अपने भासा में कहते चले आए हैं अब तक कि अंको में लिखना यह डिजिट में उसको लिखने के लिए आपको हम बता चुके हैं पहले भी इसके पहले भी पढ़ाएं होंगे हाँ डिजिट क्या होता है जीरो वन टू-3456789 तो जीरो वन टू-34567 89 10 यह 9 तक यह आपका डिजिट होता है और इनहीं डिजिट की सहाथासे हम नमबर बनाते हैं छोटे नमबर वन डिजिट के होते हैं उससे बड़े और बड़े जाएंगे तो हम इसमें 10, 11, 12, 13, 14 ऐसे पड़ते चले जाएंगे तो ये 99 तक जो है वो आपका 2 डिजिट का नमबर होगा उसके बाद से 3 डिजिट, 4 डिजिट, 5 डिजिट इस तरह से काम है पहला काम तो एक आप आसान सी बात इसमें समझे जो आपको याद करना आपकी बुक में दिया हुआ है वो है नोटेशन तो राइटिंग नमबर इन फिगर इस काल्ड नोटेशन जब आप जो नमबर नेम दिया रहता है उसको फिगर में लिखते हैं जिसे आप अंको इसको हम नोटेशन करते हैं उसी तरह से नमबर फिगर में दिया हुआ है और आपको दिककत नहीं है अब समस्य यह है कि नमबर जब फोर डिगट फाइब वाधा इसस तरह से बढ़े-बड़े जब नंबर बनते चले जाएंगे और उन नंबर का आपको notation करना होगा तो आप कैसे करेंगे तो उसके लिए ही हमारे mathematician ने जो system बनाया इंडियन इसमें जिसको हम इंडियन नंबर system भी करते हैं या हम इसको हिंदू Arabic system करते हैं इसमें हम लोग नंबरों को लिखते हैं बड़ा नंबर लिखने के लिए एक हमारा यह system है इसमें हम लोग यूज करते हैं 10 digits 0-9 तक के digits का ही उपयोग करके उसको अलग अलग प्लेस पे लिखते हैं तो नंबर हमारा फार्म होता है इसी इसमें बुक में जो है आपके पेज पे यह एक चार्ट दिया हुआ है जिसको आप पढ़ेंगे हां यह हिंदू Arabic नंबर सिस्टम के लिए एक चार्ट दिया हुआ है जिसमें यह फर्स्ट उपर वाले रो में पिरियाड लिखा हुआ है पिरियाड लाक थाउजेंड और वन्स इधर से पढ़ा जाता है से वन्स थाउजेंड लाक आप ऐसे इसको याद करेंगे इसके ठीक नीचे सभी प्रेयड में कितने कितने प्लेश होते हैं यह दUI हुआ है वन्स के प्रिएड में फ्रेयर थी lock होते हैं वन्स एसे ही लाख वाले में लाख और ठैन लाक यह 2 प्लेशेंड होते हैं तो इसका यूज जख़ 국 offer के लिए और कैसे आप इसका उप्योग करेंगे, इसके लिए मैंने आपको एक चार्ट बना करके इसमें रखा है, जिसमें हम आपको बढ़ा है, कि आप देखिए, ये पिरियर्ड मैंने लिखा है, पिरियर्ड में करोड, लाग, थाउजंड, वन्स, और सब में हमने इसके प्लेस को भी लिख है, वन्स प्लेस, टैन, हंडर, थाउजंड वाले में, थाउजंड, टैन थाउजंड, लाग, टैन लाग, करोड, टैन करोड, एक चीज़ आप ध्यान से देखेंगे, कि वन्स के प्लेस में, वन्स का जो पिरियर्ड है, इसमें थ्री प्लेस दिये हुए है, वन्स तैन हंड बाकि सभी जो हैं वो टू-टू प्लेस पे होते हैं तो इसलिए जब हम हिंदू-अरेविक सिस्टम में जब नंबरों को लिखते हैं तो वन्स के पिरियेट के बाद से टू-टू प्लेस पे हम कामा लगाते चले जाते हैं और उसकी शायता से हमको लिखने में भी बड़े नं हैं हैं तो नंबर दिया हुआ है यहां पर हमें इसमें लिखें नंबर आपका वो है 10030 नंबर दिया है इसको कैसे लिखेंगे इस चार्ट में आप देखिए जो 90038 लिखा हुआ है तो 38 में वन्स के प्लेस पे 8 होगा तो जान बुझकर के नंबर मैंने कुछ इस तरह से लिए ताकि 100 के जगाँ पे 0 है और वो इसलिए कि अगर इसमें यहां जो नंबर दिया हुआ है 9,038 इसमें 100 की कोई चर्चा नहीं है तो जब 100 नहीं दिया है तो उसके जगाँ पे हम 0 लिख देंगे और 1000 तो उसमें दिया हुआ है 1000 यहां पे है 9,000 तो 1000 के प्लेस पे हम यहां पे 9 लिखेंगे इस तरह से यह हमारा नंबर बन जाएगा 9,038 ऐसे ही एक और इसमें है वो है आपका 9,038 उसके नीचे ओला 52,953 फिप्टी टू लाक आप यहां यह लाक की पिरियड में 52 लिख दें लाक हो जाएगा और उसके बाद से 1000 के जगह पे कोई इसमें नंबर नहीं दिया गया है यहां पे आप देखेंगे तो फिप्टी टू लाक के बाद से 1000 का कोई नंबर ने दिया है सीधे 900 पे है तो हम 100 पे पहुंच जाएंगे यहां पे दोनों जगह पे 0 लगाते हुए 9 प अपनी बुक्स का इसमें exercise 1A का question number 1 आप लिख लेंगे, आसानी से आप लिख पाएंगे, फिर आगे की चीजे हम आपको आगले वीडियो में बताएं.